आज के बजट पर अब से कुछ देर पहले मैंने वित्त राज्य मंत्री अनुराग ठाकुर जी से खास बातचीत की है। अब आप सिर्फ सात मिनट में उनसे बजट का पूरा निचोड़ समझिए। अनुराग जी, देखिए, मैं पहले आपसे एक चीज बोलना चाहूंगा यहां पर कि इस इंटरव्यू का जो मकसद है वो ये है कि अगर जनता के मन में कोई भी डाउट है तो उसे देश के वित्त राज्य मंत्री, जो कि पूरे कोविड में जनता और सरकार के बीच में एक ब्रिज की तरह काम करते रहे हैं, उनसे बेहतर कोई हमें नहीं क्लियर कर सकता है। तो मैं इसीलिए आपसे उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आपसे सारे सवाल पूछूंगा। सर, आपने कई सारी स्कीम्स ये सरकार लेकर आ रही है और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स हैं जो लोगों के हित में हैं। अगर मैं गलत नहीं हूं तो शायद सवा सौ से ज़्यादा स्कीम्स हैं, लेकिन ये स्कीम टाइम पर डिलीवर करें, इसके लिए क्या एक्शन प्लान होगा?
देखिए, कंप्लायंस इस सरकार में पहले से बेहतर हुआ है, अकाउंटेबिलिटी भी तय की है और हमारा जो ऑनलाइन सिस्टम है, पोर्टल है, उस पर भी हम पूरी तभी राज्यों को अगली किश्त देते हैं जब तक वो पिछला पैसा खर्च करते हैं। इससे राज्यों में स्पेंडिंग क्षमता भी बढ़ी है और इस बार भी सबको पता है कि हमने F R B M act में छूट देकर जो राज्यों को तीन प्रतिशत से ऊपर बढ़कर पाँच परसेंट तक पैसा लेने की बात कही थी, बहुत सारे राज्यों ने वो बदलाव भी किए हैं, चाहे वो लोकल बॉडीज़ की बात हो, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की बात हो, पावर सेक्टर की बात हो, जो तीन चार क्षेत्रों में बदलाव करने थे, one nation one ration card की बात हो, तो point five, point five point सब पे point two five, point two five point points मिलने थे, तो एक परसेंट उसका मिलना था और एक परसेंट ओपन मिलना था। तो राज्यों ने उसको भी लिया है, राज्य भी स्पेंड कर रहे हैं, केंद्र सरकार भी चौंतीस पॉइंट पाँच परसेंट ज़्यादा और खर्च करने वाली कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर पे। तो ये स्कीम्स के माध्यम से जो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है, आप देखेंगे हमने महामारी के समय भी एक करोड़ से ज़्यादा खर्च उस पर अभी तक कर लिया है। ये अपने आप में दिखाता है कि हमारी क्षमता बढ़ रही है खर्च करने और आगे और बढ़ेगी।
सर, अब मैं ये स, जी जी
सिस्टम ऐसे तय करेंगे कि और खर्चा।
मैं ये सवाल आपसे इसलिए पूछ रहा हूं सर, अभी अभी TV9 ने एक बंगाल कॉन्क्लेव किया, तो वहां पर एक हम हमारे साथ जुड़े बड़े केंद्रीय मंत्री, उन्होंने बताया कि किस तरीके से वाटर टैप्स के लिए बंगाल की सरकार को हमने कमिटमेंट दिया, हमने पैसा भी दिया, लेकिन उन्होंने उसका हाफ अमाउंट यूटिलाइज किया, उनके हित में बावजूद इसके हाफ अमाउंट यूटिलाइज किया। अब हेल्थ सेक्टर में आपने करीब एक सौ सैंतीस परसेंट का हाइक दिया है, जो कि सबसे जरूरी है अभी, लेकिन अब ये एग्जीक्यूट कैसे होगा स्टेट लेवल पर, इसके लिए क्या किया जाएगा सर?
इसके लिए सबसे पहले तो दो तीन महीने बाद जब चुनाव होंगे तो बंगाल में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी। तो जो अब तक वहां पे ममता जी रुकावट लाती हैं, केंद्र की योजनाओं को लागू नहीं कर पाती, सॉरी,
मैं हर स्टेट की बात कर रहा हूं सर। जी, मैं हर स्टेट की बात कर रहा हूं सर, बंगाल एग्जांपल था बस।
सो नहीं, हर चलिए हर स्टेट की बात कर लेते हैं तो हर राज्य में राज्यों को ही लाभ है कि जितनी ज़्यादा केंद्र की योजनाएं मिले तो राज्य का उतना अपना खर्चा कम होता है। और केंद्र का फोकस कहाँ पर है?
बिल्कुल।
हेल्थ केयर पर है। स्वास्थ्य की सुविधा मिलेगी तो कौन राज्य नहीं चाहेगा। अब ममता जी ने आयुष्मान भारत को लागू नहीं किया तो बंगाल के लोगों का नुकसान हुआ। पीएम किसान सम्मान निधि नहीं लागू किया तो बंगाल के किसानों को लाभ नहीं मिल पाया। तो इसलिए मेरा कहने का प्राय है, अभिप्राय है कि हम तो राज्यों की मदद कर रहे हैं, सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास लेके चल रहे हैं, कोऑपरेटिव फेडरलिज्म पर हम विश्वास रखते हैं।
हम्म जी,
लेकिन अगर राज्य ही संकोच करते हो पैसा खर्च करने में तो उसमें तो वहां की जनता को भी थोड़ा जागरूक रह के जवाबदेही राज्य की सरकारों की तय करनी पड़ेगी।
सही बात है जी। अनुराग सर, ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि एक सेंस ऑफ कंफ्यूजन ना हो। इस देश के पूर्व वित्त मंत्री चिदम्बरम साहब ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनमें से एक चीज जो है वो मन में आ रही है बार बार, हालांकि उससे पहले मैं उसका प्रिल्यूड जो मैं है, आपने एक बहुत अच्छा काम किया है एनपीए की रिकवरी को लेकर। वो जो आपने बताया है कि एक सेपरेट एजेंसी बनेगी जो बैड एसेट्स को टेक केयर करेगी, लेकिन साथ में एक और चीज है कि दो पब्लिक सेक्टर बैंक्स का डिसइन्वेस्टमेंट होगा। अब जिन्होंने डिसइन्वेस्टमेंट की देश में शुरुआत की वो ये सवाल रख रहे हैं कि, मैं अंग्रेजी में कोट करता हूं, they are ensuring that public sector banks are bleeding till they are sold off to private companies. इस पर आपका रिएक्शन?
मैं पहली बात तो ये कहूँ, अगर बैंक कोई अच्छा नहीं चल पा रहा तो ये कहाँ से न्याय होगा कि देश की जनता का जो गाड़ी कमाई का पैसा टैक्स के माध्यम से आता है या भारत सरकार कर्जा लेकर उन बैंकों की कैपिटलाइजेशन करती रहे। बैंकों को डुबाने का काम इन्हीं पूर्व वित्त मंत्री जी ने किया था। जब हमारी सरकार ने आके एसेट क्वालिटी रिव्यू करवाए, सही एनपीए जनता के सामने रखे और पांच लाख करोड़ रुपए हमने बैंकों में कैपिटल इन्फ्यूजन किया, तब जाकर भारत के बैंक खड़े हो पाए।
हम्म हम्म जी,
पीसीए फ्रेमवर्क से तो तब निकले हैं। और अब अगर हम उनको अपने पांव पर खड़ा करने के बाद कहते हैं कि इनमें से दो बैंकों को और एक इंश्योरेंस कंपनी को बेचा जाएगा तो इसमें बुराई क्या है? इसमें उनके कर्मचारियों को लाभ मिलेगा, बैंकिंग व्यवस्था और सुदृढ़ होगी, जो नया खरीदार आएगा वो उसको और मजबूत करेगा।
मेरे दो सवाल हैं और आप इसको प्लीज उस समय में प्लीज जवाब दे दें क्योंकि मैं जानना चाहता हूं, ये बड़ा जरूरी है हमारे लिए। पहला तो कि अभी सितंबर 2020 में लोकसभा में यह कहा गया था कि सरकार की तरफ से कि 1.06 करोड़ माइग्रेंट वर्कर्स जो हैं वो अपने होम टाउन चले गए, और यह भी कहा गया कि जो 21 मिलियन सैलरीड एम्प्लॉयज हैं उनकी नौकरियां चली गई हैं। तो मेरा पहला सवाल यह है कि इनको वापस लाने के लिए, इनके जॉब्स के लिए इस बजट में क्या है? और दूसरा सवाल यह है कि जो कंपनी चाइना से भारत आना चाह रही है, एक रिपोर्ट हमने पढ़ी कि वो वियतनाम भी जा रही हैं, बहुत सारी कंपनीज भारत में नहीं आ रही हैं, इनको लाने के लिए इस बजट में क्या है? ये दो सवाल हैं सर।
देखिए, पहले तो भारतीय अर्थव्यवस्था में लोगों का विश्वास है, मोदी जी के नेतृत्व में विश्वास है, इसीलिए एफडीआई भी रिकॉर्ड पिछले कुछ महीनों में कोविड के समय भी आई। दूसरा देखा जाए जो हमारी स्कीम्स है उसका लाभ भी मिल रहा है। मोबाइल में हमारी केवल दो कंपनियां थी, आज हम दुनिया के दूसरे सबसे बड़े मोबाइल निर्माता बन चुके हैं। ये अपने आप में बड़ी उपलब्धि है। इसी तरह से प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम के माध्यम से अलग अलग क्षेत्रों में लोग निवेश करेंगे। दस सेक्टर्स उसमें आइडेंटिफाई किए गए हैं। इसके अलावा जो सात टेक्सटाइल पार्क बनेंगे वहाँ पर भी लाखों लोगों को रोजगार के अवसर होंगे। इसी तरह से जो बल्क ड्रग पार्क आ रहे हैं, mobile devices and diagnostic park आ रहे हैं, उसमें भी हज़ारों लोगों को रोजगार के अवसर उत्पन्न होंगे। ये सारी योजनाएं बड़ी बहुत ज़्यादा रिसर्च, प्लानिंग और इंडस्ट्री की फीडबैक लेने के बाद की गई हैं, जिससे रोजगार उत्पन्न होंगे। और इसमें मैं इतना ही कहूँगा, जो लोग अपने कर्मचारियों को वापस रख रहे हैं उनमें उनका ईपीएफओ का कर्मचारी भविष्य निधि का पैसा केंद्र सरकार दे रही है, दो साल तक देने वाली है, इसलिए लोग वापस अब अपने लोगों को काम पर रख रहे हैं जो गए भी थे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका निशांत जी।
अनुराग सर, अनुराग सर बहुत बहुत शुक्रिया। देश को आत्मनिर्भर बनाने के लिए आप लोग जो प्रयास कर रहे हैं इसके लिए बहुत बहुत आभार। TV 9 के लिए समय निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।